कि नमस्कार जंतन टीवी के विशेस कार्टम हम तो पूछेंगे में आपका स्वागत है मैं हूँ अखलेश विश्व और आज हम बात्चित कर रहे हैं पूरुसांसत और भार्ती कॉंग्रेस के राश्टी प्रवक्ता उजित रागी से जो किसी परिशे के मुखताज नहीं है बच्चा बच्चा इन्हें जानता है उद्र जंतन टीवी से बाचित करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सबसे पहले ये कि कॉंग्रेस आज जिस मुकाम पे है जहां पे है उसके लिए आप जिम्मेदार किसे मानते हैं और क्या फर्क है बुनियादी बीजेपी और कॉ जो पूराने सड़े गले रीती रिवाज है उनको जिन्दा रखना चाहती है और आमराज लाना चाहती है सम्मिधान खतम करना चाहती है और कभी हिंदू मुसल्मान कभी जाठ गर जाठ अभी किसाना अंदूल उनको बदनाम करने कोशित किया कि ये तो खालिस्तानी है फिर पाकिस्तान से समर्थ हैं फिर चीज के समथन है तो बीजेपी को विकास से लेना देना नहीं है और तथा कर्थित वो हिंदू धर्म के ठेकेदार अपने आपको कहते हैं जब किया है नहीं कांग्रेस ने देश बनाया है देश की आजादी की लडाई लडी है उसने सारी संस प्रेट का जो कंसेप्ट है कि राज का चरीत्र कल्याणकारी होनी चाहिए वो कल्याणकारी राज का चरीत्र कांग्रेस ने बनाया यानि दलितों को उठाया आजवासियों को उठाया भाजेदारी दिया और रोटी कपड़ा मकान का बात जब बहुत पहले चलती थी 60-70 के द्रसक में तो तमाम सारे सिक्षा की बवस्ता सब तक पहुंचाने के कोशिश किया और बन रहेगा है आप आटियाई है और सब को भागेदारी देने के कोशिश किया और जो तमाम सारी निजी संपत्तियां थी उनका राष्टी करण किया जैसे कि आप कोईले का छ्यत्र था राष्टी करण किया बैंकों का किया ऑइल सेक्टर को लिए फर्टी की सबदो किया इसमें क्या हुआ जंता की भागेदारी हुई नावकरी मिली लोगों की बीजेपी उसको बेच रही है अंबानी अडानी के रेल हो या बीजेशनल हो, आइल सेक्टर हो, बीमल हो, सेल हो, या बीजेशनल हो और बहुत सारे सेक्टर को एक खतम करना चाहते हैं, बेशते हैं, दिगना चाहते हैं. यह बीजेपी का यह चरी तर आपको कब पता चला आप पांच साल उनके सांसद रहे उनके मंचूंपे बैठते रहे भारती जंदा पार्टी के कसीदे पढ़ते रहे और जब टिकट आपको नहीं मिला तो आपने कहें जिया कि साब यह मनुवादी है सीमित सोच है सीदे हमने कभी नहीं पढ़ा और आप में दलिद भोज इन्होंने आयोजित किया तो हमने विरोध किया था इनका दलिद भोज खराब हुआ निजीच छेतर में आरच्छन के लिए बिल हमने पेश किया तो खुस नहीं हुए और जो केरला में सबरी माला मंदिर है और उसमें जब यह कहा कि सुप्रेम कोड का कानून नहीं लागू होना चाहिए और परमपराओं को फालू करना चाहिए तो हमने कहा कि मुस्लिम महिलाओं की बरावरी की चिंता रहती है कि ट्रपल तलाक खतम किया जाए हिंदू महिलाओं को क्यों नहीं मंदिर में प्रिवेश करने का है इसके अलावा भी हमने डेमोनिटाइशन का बड़ा बिरोध किया था यह मिचूर जीस्टी का बड़ा बिरोध किया था सारे मुद्दों पर हमने बिरोध किया था हाँ एक बात है कि जब हम पार्टी में हैं तो जो उनकी नीतियां हैं उसको हमने बिरोध नहीं किया लग हमने 2014 में बोर्ड दिलवाया अपने समाच से उन्होंने टिकट दिया तो उन्होंने कोई अहसान नहीं किया नहीं हमने कोई अहसान किया लेना देना रहुआ और इसी बात नहीं कि टिकट कर गया तो मैंने छोड़ दिया हो राजसभा की सिट भी आफर कर रहे थे और इसके का पत खाली है कहिए तो मोदी जी से बात्षित करें तो हमने कह ऐसा नहीं है तो यह नहीं की टिकर लेकिन हां दोखा देना अगर एक सब्सकार देन पहले कह देने बात नहीं दे कर्वान दौन किसानों को भारतिय जंदा किसानों ने मुना किया कि कोई राजनेटिक ब्यक्ति हमारे मंज पर नहीं आएगा तो वहाँ जा नहीं सकते तो किसान कांदोनान southern का नेतरद भी नहीं कर सकते और उन प्राइम मिनिस्टिर है कि बात को को डिमान को मानने का उनका अधिकार है तो उनका कोई भी भूमी का नही यह तो बीजेपी का डर है राहूल गांजी से केवल एक ब्यक्ति से डरता ही है बीजेपी और एक ही जो सेनानायक है इस देश में जो बीजेपी की गलतियों का बिरोत करता है तो इसमें रहुल जी का कोई लेना देना नहीं रहें, चाहे इंडिया में रहें, किसान अंदोलन या किसान की मांग से कोई लेना देना उनका नहीं है को लेरा दिन हाँ पूरे विपक्ष की जिम्मेदारी जिसमें कांग्रेस भी है सपा भी है राजत भी है बिजय डी भी श्याहट भी आमाद्मी नहीं बोला यह किसानों को नहीं लड़ना चाहिए बिपक्ष नहीं लड़ा तो किसान लड़ा यह दूसरी बात है काम ने नहीं दिया इसमुद्दे को उठाने का काम किसी नहीं किया और किसी नहीं कि अच्छा वज़ा है कि बार-बार कॉंगरेसियों की फिर्फूई आके गांधी परिवार पर टिक जाती है सारा समाधान आपने का एक ही नायक है एक ही जो देश को बचा सकता है राहुल गांधी ऐसा क्या है कि गांधी परिवार में क्या करिस्माई व्रक्षित्व है कि परिवार के लोगों ने देश बनाया है और गएर सरकारे गएर इस परिवार के लोगों की सरकारों ने कितना देश को बर rays किया इसलिए लोगों की आस्था जुड़ गई है लोगों को विआतने विस्वास है इस शब्सक्राइब किया है विकास किया है डेमक्रीका को पूरा इन्होंने नर्स किया है आपको लगता है कि मीडिया भी आपकी इसने नाराजी क्यों है आप से सिस्टम से आप जजों से नाराज हो जाते हैं आप मीडिया में नाराज हो जाते हैं आप कहते साथ मनवाजी इस्टी चल लए है आप कुम बेले पर जो खर्च होता है उस पर नाराज हो जाती है क्यों त आइसे समय पर हमारा इंटीव आप ले रहे हैं हम उदाराण दे सकते हैं कि कि ट्रम्प का साथ, उनकी पार्टी ने भी छोड़ दिया रिफ़ब्लिकन, पार्टी ने भी छोड़ दिया सेना ने उनका साथ नहीं दिया जब जार्ट फ्लॉयट का मामला आया था पुलिस ने साथ नहीं दिया और चुनाओ आयोग ने नहीं साथ दिया और मिडिया तो साथ देने का मतलब ही होता है वही हालत मोधी जी का होना चाहिए लेकिन यहाँ पर सुपरियम कोट बीरोक्रेसी इंकम टेस एडी सी नहीं है मोधी सरणम गच्छामी है उदाहरां देखना चाहिए कि डमोक्रेसी अमेरिका में है भारत में नहीं है यहां मोधी सरणम गच्छामी हो गया है बताइए यह सवाल पूछना चाहिए था कि नहीं पूछना चाहिए था पंदर लाक रुपया लोगों एकाउंट में काला धन बाहर से कितना काला धन ना नों ने दो करोल रोजगार क्या लोगों को दिया दो करोल रोजगार छील लिया कि ए डीमोनेटाइजिसंह से कहा कि आटंगबाद की कमरट तूड यह उसके बज़्यादा हमारे साइनिक मारे गये हैं। उद्र जी दिल्ली में जहां 15 साल कॉंग्रेस की सरकार्थी क्या ऐसा हो गया कि आप यहां से ऐसी मिट गए कि ना आप लोकसभा में हैं, ना विजहान सभा में हैं, ना नगर निजम में हैं। यह बात तो मैं मानता हूँ आपने सच कहा कि हमारे बहुत कमजोरी है। लोकसभा में तो हम दूसरे पुजिशन पर रहे हैं। और लेकिन अस्थानी अस्तर पर, इस्टेट अस्तर पर हम तीसरे नंबर पर हैं आज। और पुनर विचार करना पड़ेगा। करना पड़ेगा काम करना पड़ेगा यह मैं मानता हूं आत्मा लोचना करना चाहिए हमारी कमदोरी है क्या आपके पास प्लान है नहीं दिल्ली में प्रदूशन का मुद्दा होता आम आधवी पार्टी वीजेपी दोनों एक दूसरे से ऐसा लड़ते हैं जिसे वही दोनों है कॉंग्रेस इरिलिवेंट हो गई है कॉंग्रेस के शक्री दिखाई नहीं दे रही है कि अगर मेरी भूम क्या रहे दिल्ली में तो सुधार जुरूर हो सकता है लेकिन अमने तुक आप चाहते हैं गूर मिले आप दिल्ली को सुधार देंगे कि आप जानते ही हैं कि जब तक पार्टी के तरफ से डेलिगेट नहों तब तक पॉब्लिक थोड़ी मानती है जनता तो है हमारे बीच में लेकिं पॉब्लिक कि तरह से कोई कॉडिनेशन हो या मतलबे की डिरेक्शन हो मारदर्शन हो इन्वाल्मेंट हो तभी तो हो सकता है तो आप लगता खुद नेत्रत पुर ने चाहा था कि डिल्ली में कॉंग्रेस पन पे मैं नहीं कह रहा हूं कि पूरे देश की इस्तिती है डिल्ली की स्तिती नहीं है जबसे राहुल जी अध्यक्ष नहीं है तबसे गजविती बहुत स्तेज नहीं कई स्टेट में हम जहां अच्छे थे लूच किये हैं तो दिल्ली में ही कमजोड नहीं हुए और यूपी पिछले वर्थ उठा था भी इस समय थोड़ा डाउन चल रहा है दिल्ली में चांदी चौक में मंदिर तोड़ देते हैं बीएशपी बीजेपी आमादवी पार्टी दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं कॉंग्रिस के लोग दिखते नहीं प्रदूशन का मामला हो जल निगम पर धरना देते हैं भारती जंता पार्टी कार्व करता पानी की समस्या को लेकर दिल्ली के वास्तियों से तो ऐसा नहीं लगता कि कॉंग्रिस को लगता कि भारती दिल्ली के जंता ने हमारा स और ने हुल तो आदालत ना चाहिए लेकिन गुंदा बनाय करके बोट लेने की रसा कर्फाति है हम सेकुलर हैं चिहां नहीं पड़ते हैं अगर कोई मामला था तो फिर अदालत पमें जाना चाहिए था डिक्ते क्या है कि आप क्रondeika में आपकी सरकार चली जाती हैं गोउवें जीत के भी आप सरकार नहीं बना पाते हैं जहांपर आप कि सरकार है राजिस्थान में बगावत हो जाता है जित तो कॉंग्रिस पिर शिंदिया मंद्ध्यान से दबाओं में हैं जैसे कि कभी भारत में ऐसा नहीं था मानलो जब कांग्रेस में सरकार थी कांग्रेस की सरकार थी तो बीजेपी के अलाओं भी बीपक्च की पार्टियां बड़ा मुखर होकर के केंदर के खिलाफ लड़ती थी आप इसारा उन लोगों के तरफ तो नहीं जो कांग्रेस की नेच्चित पर सवाल उठाते हुए चिठ्ठी लिखेते हैं सोरिय गादीजा मैं उन्हीं की नहीं बात कर रहा हूं मैं अक्टिब बात जो बड़ी-बड़ी पोस्ट पर लोग हैं उन्हीं की बात रहे हैं अपनी कि बड़ी पडले लाक पचास पचास जार की रई लिकरो बीस पचास पचास नेखरो पूरे देशन कि बात को पड़े हुए हो अप लगतना कि जो टीम है वह डरी हूई है वह एडी से डरी है इंकांटेक्स के डरी है इसलिए काम नई कर पारे की दूसरे नमीन पतना एक लड़ रहे हैं या अखिले जी लड़ रहा है को लड़ा कोई नहीं लग रहा है कि जो भी बोले जो पीजेपी मी आ जाए गंगा जल नहागा करके गंगा ना करके पवित्र हो जाए चुरह मुकुल रायहों थुभंट बॆ अधिकारी उनका उनका पीडियों तो लगा रखा तो कर अपसन को अचा लोग जाना चाहते हैं कि उद्धित राज की लड़के को माय-उती के लड़के को चिराख पासवान को आरग्षण चाहिए देखिया ऐसा है कि आरच्षण आर्थिक आधार पर नहीं दिया गया, इस देश में आर्थिक आधार पर अगर चीजे होती तो ब्रामन के घर में पैदा हुआ, ब्रामन नहोता, ठाकुर घर में पैदा हुआ, ठाकुर नहोता, इंसान होता तो एक समाजी की रिप्रजेंटेशन है कोई आर्थिक आधार पर होता तो मंदीर पर गी मंदीर में क्यों ब्रामणी क्यों बैठे हो उसका भी सवाल उठना चाहिए RSS का हेट कौटर में क्यों ब्रामणी आज तक हम में सारा एक दलित नहीं पहुँचा इस पर सवाल उठना चाहिए कि क्या रिजर्व सरसंग्चालक और सरसंग्चालक छेत्र प्रचारा के सारा पुष्र रिजर्व है ब्रामणों सवाणों को दलित पिछड़े क्यों नहीं वहां गए आप अनुचारधारा है नहीं आप उनके अनुरूप काम करेंगे नहीं आप सिर्पद के लिए चले जाके बैठ जाएंगे बात विचारधारा राकी नहीं हो रही है लिए है कि हमध्या Standards कामरे नहीं जातिके आधार पर मूला तमाम राज्जों के राजपाल उन्हें ध्यादिकों को वो आप नहीं देखा की लेकि रामनात कोबिन जी के पास पावर क्या है एक कलर की निउट कर सकते हैं क्या किसी राश्पती के पास इसके पहले भी जो गाइन एक राश्पती थे जिन्हों ने एक सर्साइज किया कई सरकारें बचाई दो सरकारें बचाई यह तो बहुत अब कर आप को मिल जाए कि आप अगर मैं आपसे पुश्चिए कि दस जलित नेता वता ये देश के जो आपको लगता है कि जिनको पोस्ट मेलेगी तो काम कर जाएंगे वह कि लिए हमएं कोई सरव्य करके रख्का है हमें दे दें पॉस्ट हम देखते है बिङे पैसि अपने करें देखते और कोई लेगा विदे जिम्मेदारी कोई कर लेगा अम आद्म कर ले फिरअल का मतले भी क्या है अच्छी ठीने करें और बहुजम समाज पार्टे ने तो दलितों का जितना बड़ा नुक्सान किया उतना किसिन नहीं किया 30-40 साल से पूरा भ्रिमित कर दिया कि हम सत्ता में आएंगे तो स्वर्ग देंगे सब कुस देंगे 30-40 वरस तक ना विधान सभा ना लोग सभा ना सड़क पर लड़ाई लड़ी और नीजी करण बढ़ गया आरच्छड खतम हो गया और सिक्षा का नीजी छेतर में चली गई दोई छेतर में कि वजह से दलित आगे उपर आये था सुन लेजी पाले एक तो सिक्षा में रिजर् जागरिती में बहुजण जागरिती जो हुई सो हुई उसमें जाती जागरिती जादा उत्तर प्रदेश में जतने बड़े जतने पार्टीयां बनी हैं सब बीस की से निकल करके चुकि इन्होंने कहा तो दिया पचासी पर पचासी पर सेंट आए हमारे हैं कुर्सी लगी ए पहले कांग्रेस के जबाने में चाहे कम जागरित था बोर्ट की ताकत एक थी और तब दलितों के अधिकार को कोई हमला नहीं कर सकता था 1990 के पहले के ही जो कांग्रेस के सरकार के सारे अधिकार दिये गए उसी के वज़े से आज हम लोग हैं जिन मुद्दों को आप ले कर कि बीजेप से नारासे आप करें रिजी छेत्र मार अरचन है कोटा है प्रोबोर्शन में इसे वेशन है वो सारे मुद्दे कांग्रेस पार्टी उसको इंप्लिमेंट करेगी आपकी पूरी बास मानेगी कांग्रेस नहीं जो तक अभी तक दिया है नवे के पहले एक नहीं देखिया ऐसा है नहीं हम एक प्लेटफान के ले गए थे प्लेटफान मिला अपनी बात कही हम कोई बीजेपी का आदमी हो के गए थे आपने समाच के लिए हम गए होगा पर प्लेटबाद क्या हुआ दलितों का तो उनको आउसर बादी कहेंगे जो आप कह रहे हैं कि उन्हों आपने वोड दिलाया उन्होंने पत दिलाया तो आउसर बादी नहीं आउसर बादी यह होता कि उनका हम लाव उठा लेते यह तो उद्धे एक आखिर सवाल आप से नहीं हो कि पूरे देश की पॉ गड़े में गिर गया है अब बड़ा मुश्किल लगता है देश उठाने का चुकि यहां की सहंस्ताइं सारी कंप्रोमाइज कर चुकी हैं और मुझे नहीं लगता कि अब कहीं फ्यूचर भारत का है यही वज़ा है कि पार्टी के अंदर हों चाहे पार्टी के बाहर हों यह अपने बयानों को लेकर आलग सुर्चा परोड़ते रहते हैं खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड़ प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट